जय हिंद दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों इस वीडियो में हम राजस्थान के करंट अफेयर सहित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करने वाले हैं जो आपके रीट भर्ती परीक्षा, video mains, police constable, forest guard, lab assistant जैसे कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी इनमें से किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हैं जो बार बार कॉम्पिटिशन एग्जाम में रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, थार महोत्सव 2022 का आयोजन राजस्थान के किस जिले में किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी थार महोत्सव 2022 का आयोजन है वो राजस्थान के बाड़मेर जिले में 28 से लेकर 30 मार्च 2022 तक आयोजन किया गया था। किस जिले में? बाड़मेर जिले में। और दोस्तों आपको बता दें कि थार महोत्सव 2022 का आयोजन है वो साल 2012 के बाद 10 साल बाद इस महोत्सव का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में बौद्ध मंदिर की सर्वाधिक अवशेष एवं स्मारक कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान में बौद्ध मंदिर के अवशेष सर्वाधिक हैं वो बैराट विराटनगर से प्राप्त हुए हैं। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सी प्रथा मृत्यु से संबंधित नहीं है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी जुआ जुई प्रथा है जो मृत्यु से संबंधित नहीं है, जबकि पगड़ी की रस्म, उठावना और बाल मुंडाना ये तीनों है वो मृत्यु से संबंधित एक प्रथा है, जबकि जुआ जुए हैं जो नवविवाहित से संबंधित एक रस्म या प्रथा है। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, बिथोड़ा का युद्ध ठाकुर कुशाल सिंह एवं अंग्रेजों के मध्य कब लड़ा गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी बिथोड़ा का युद्ध है जो अउवा के ठाकुर कुशाल सिंह एवं अंग्रेजों के मध्य सितंबर अठारह सौ सत्तावन में पाली में लड़ा गया था। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, पिछवई में प्रतिमा के पीछे किसकी बाल क्रीड़ाओं का चित्रण कपड़े पर किया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी पिछवई में प्रतिमा के पीछे कृष्ण की बाल क्रीड़ाओं का चित्रण कपड़े पर किया जाता है, जबकि पाबूजी और देवनारायण जी की प्रतिमा और बाल क्रीड़ाओं का चित्रण है वो फड़ के कपड़े पर किया जाता है, जबकि पिछवई में किसकी की जाती है? कृष्ण की बाल क्रीड़ाओं का। नेक्स्ट अगला छठा क्वेश्चन है, इमारती पत्थर के उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी इमारती पत्थर के उत्पादन में राजस्थान का देश में पहला स्थान है, जबकि राजस्थान में पहला स्थान है वो जोधपुर का है।
नेक्स्ट अगला सातवां क्वेश्चन है, अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन जयप्रकाश नारायण द्वारा कब किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी सन 1936 में अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन है वो जयप्रकाश नारायण द्वारा किया गया था। कब? 1936 में। और किसके द्वारा? जयप्रकाश नारायण द्वारा। और किसका? अग्निबाण समाचार पत्र का। नेक्स्ट अगला आठवां क्वेश्चन है, जोधपुर जनतालय जंतुआलय प्रसिद्ध क्यों है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी गोडावण प्रजनन के लिए जोधपुर का जंतुआलय है वो प्रसिद्ध है। और गोडावण को साल 1981 में राजस्थान सरकार द्वारा राज्य पक्षी घोषित किया गया था। अगला नेक्स्ट नौवां क्वेश्चन है, रखन नामक किसका आभूषण है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी रखन है वो एक दांत का आभूषण है। नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रसिद्ध कवित्री मीराबाई का मंदिर मेड़ता में किसने बनवाया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राव दूदा जी हैं, जिन्होंने राजस्थान की प्रसिद्ध कवित्री मीराबाई का मंदिर नागौर के मेड़ता में बनवाया था। किसने? राव दूदा जी ने। नेक्स्ट अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने राजस्थान से जजिया कर हटा दिया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी मुगल शासक अकबर थे, जिन्होंने राजस्थान से जजिया कर को हटा दिया था। नेक्स्ट अगला बारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान संघ का अंतिम निर्माण कब हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी 18 अप्रैल 1948 को राजस्थान संघ का अंतिम निर्माण हुआ था। कब? 18 अप्रैल 1948 को। अगला नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, करौली प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी करौली प्रजामंडल की स्थापना है वो श्री त्रिलोकचंद माथुर, चिरंजीवी लाल शर्मा और कुंवर मदन सिंह द्वारा साल उन्नीस सौ उनचालीस में की गई थी। कब? साल उन्नीस सौ उनचालीस में। और किसके द्वारा? कुंवर मदन सिंह, चिरंजीवी लाल शर्मा और त्रिलोकचंद माथुर के द्वारा। नेक्स्ट अगला चौदहवां क्वेश्चन है, राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण में संयुक्त राजस्थान संघ में किस रियासत का विलय किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान के एकीकरण के तीसरे चरण में संयुक्त राजस्थान संघ में उदयपुर रियासत का विलय है वो 18 अप्रैल 1948 को किया गया था। नेक्स्ट अगला पंद्रहवां क्वेश्चन है, राजस्थान का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी कटरा जैसलमेर का पश्चिमी बिंदु है जो राजस्थान का सबसे पश्चिमी बिंदु है। कौन सा? कटरा जो जैसलमेर जिले में है।
नेक्स्ट अगला सोलहवां क्वेश्चन है, जयपुर ब्लू पॉटरी के लिए प्रसिद्ध है, यह चित्रकारी किन बर्तनों पर की जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी जयपुर में ब्लू पॉटरी प्रसिद्ध है और ब्लू पॉटरी की चित्रकारी है वो चीनी मिट्टी के बर्तनों पर की जाती है। अगला नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन है, मरुभूमि विकास कार्यक्रम के प्रारंभ करने का उद्देश्य क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मरुभूमि विकास कार्यक्रम के प्रारंभ करने का प्रमुख जो उद्देश्य है वो है मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया पर नियंत्रण करना। नेक्स्ट अगला अठारहवां क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मीनाकारी थेवा कला का संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ऑप्शन है प्रतापगढ़ जिले से, बांसवाड़ा जिले से, जयपुर जिले से या बीकानेर जिले से। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है जिसका संबंध प्रसिद्ध मीनाकारी थेव कला का संबंध है? नेक्स्ट अगला उन्नीसवां क्वेश्चन है, सुमेलगिरी का युद्ध किस किस के मध्य लड़ा गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य सुमेलगिरी का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था। और ये सुमेलगिरी का युद्ध कब लड़ा गया था? वो पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में लड़ा गया था। और किसके मध्य? राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य। नेक्स्ट अगला बीसवां क्वेश्चन है, चूहा की देवी के रूप में प्रसिद्ध देवी कौन सी हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी करणी माता हैं जो चूहा की देवी के रूप में प्रसिद्ध देवी हैं। और करणी माता का मंदिर है वो देशनोक बीकानेर में स्थित है। अगला इक्कीसवां क्वेश्चन है, ऊपर माल क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी ऊपर माल है वो चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा के बीच की जो पठारी भूमि है उसे ऊपर माल कहा जाता है। नेक्स्ट अगला बाईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा स्थान रेगिस्तानी प्रचार के लिए जाना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी नाचना जैसलमेर का स्थान है जो रेगिस्तानी प्रचार के लिए जाना जाता है। कौन सा स्थान? नाचना, जो जैसलमेर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है तेईसवां, राजस्थान विश्व के किस गोलार्ध में स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान है जो विश्व के उत्तरी पूर्व के गोलार्ध में स्थित है। नेक्स्ट अगला चौबीसवां क्वेश्चन है, कैरी बात की ओढ़नी किस जाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी आदिवासी महिलाओं या स्त्रियों की लोकप्रिय कैरी बात की ओढ़नी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट अगला पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान की किस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान की पिचोला झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है।
नेक्स्ट अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का खजुराहो निम्न में से किसे कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी किराड़ू मंदिर है जिसे राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। और दोस्तों किराड़ू का मंदिर कहाँ पर स्थित है ये आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। नेक्स्ट अगला सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भाखड़ा नागल परियोजना में नागल बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी भाखड़ा नागल परियोजना में नागल बांध है वो सतलज नदी पर बनाया गया एक बांध है। नेक्स्ट अगला अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, चित्रकला की किस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय डॉक्टर फैयाज अली को है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी किशनगढ़ शैली है जिसको प्रकाश में लाने का श्रेय है वो डॉक्टर फैयाज अली को जाता है। नेक्स्ट अगला उनतीसवां क्वेश्चन है, कौन सी बावड़ी को बावड़ियों का सिरमौर कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी रानी जी की बावड़ी है जिसे बावड़ियों की बाव सिरमौर कहा जाता है। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, डेजर्ट नाइट 21 युद्ध अभ्यास का आयोजन कहां पर किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी जोधपुर में डेजर्ट नाइट 21 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया था, जिसमें राफेल लड़ाकू विमान ने भी हिस्सा लिया था। तो दोस्तों ये थे 30 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट राजस्थान के क्वेश्चन आंसर जो आपके हर कंपटीशन एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको हमारी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और एक अब, अब अंतिम अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है। तो आज का अभ्यास सवाल है, राजस्थान के छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो ऑप्शन है प्रद्युमन सिंह, गोपाल कृष्ण व्यास, प्रेम सिंह मेहरा या ज्योति किरण। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है जो राजस्थान के छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं? ये आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।